आज हम आपको मेलिंग टैब के क्रिएट ब्लॉक के अंतर्गत Envelopes और Labels के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आपको किसी लिफाफे पर Address Print करना हो या फिर कई ऐसे Labels या stickers Print करना हो जिन पर आपको एक समान Address चाहिए, जिन्हें आप Envelopes पर या कहीं और भी चिपका सकें, तो यह Envelopes और Labels ऑप्शन की सहायता से किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कि आप MS Word में किस तरह से Envelopes पर Address Print कर सकते हैं और Labels बना सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये video पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। MS Word में अगर आप envelope और label का यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना है मेलिंग टैब पे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएट ब्लॉक का और यहाँ पर आपको envelope पर क्लिक कर देना है। Envelope पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने envelope एंड Labels के नाम से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा डिलीवरी Address. डिलीवरी Address में बेसिकली हम वो Address डालते हैं जहाँ पर हमारा ये envelope डिलीवर होगा। जैसे मान लीजिए कि आप किसी को कोई लेटर भेज रहे हैं जिसमें आप जिस पर्सन को लेटर भेज रहे हैं वहाँ पर आपका डिलीवरी Address लिखा जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे रिटर्न Address में आपको यहाँ पर अपना Address देना होगा। यानी कि अगर ये लेटर हमारा उस जगह पर नहीं पहुँच पाया तो ये वापस से रिटर्न होकर के हमारे यहाँ पर डिलीवर हो जाएगा। तो यहाँ पर डिलीवरी Address में हम एक Address टाइप कर लेते हैं। डिलीवरी Address में मान लीजिए हमने एक Address यहाँ पर टाइप कर लिया और इसी तरीके से हम रिटर्न Address में भी एक Address टाइप कर लेते हैं। तो आप देखेंगे हमने रिटर्न Address में भी एक Address यहाँ पर टाइप कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ओमिट नाम का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप इस पर चेक मार्क कर देंगे तो आपका जो रिटर्न Address होगा ये यहाँ पर हाइड हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये है कि आपका जो envelope होगा उसके ऊपर केवल डिलीवरी Address ही आपका प्रिंट होगा, आपका रिटर्न Address Print नहीं होगा, क्योंकि ओमिट का मतलब ही होता है किसी चीज़ को छोड़ देना। तो हम बेसिकली दोनों ही Address यहाँ पर प्रिंट करना चाहते हैं, तो यहाँ से हम इस चेक मार्क को यहाँ से हटा देंगे। अब आप देखेंगे आपका प्रीव्यू आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि आपका जो envelope होगा वो किस तरीके से यहाँ पर प्रिंट होगा। इसके बगल में आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक फीड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें आपको पता चलेगा कि आपका जो envelope है वो किस तरीके से प्रिंटर में प्रिंट किया जाएगा। इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रिंट का। प्रिंट वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके दोनों ही Address एक envelope पर प्रिंट कर दिए जाएंगे।
इसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐड टू डॉक्यूमेंट। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो envelope है वो हमारे MS Word में यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद इसे अगर हम बाद में प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं। इसके जस्ट बगल में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑप्शंस का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी, जिसमें आपको यहाँ पर फीड मेथड दिखाई दे रहा है, यानी आपका जो प्रिंटर होगा वो आपके envelope को किस तरीके से प्रिंट करेगा वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो बेसिकली हम यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग है यानी फेसअप वाली, हम उसी को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम envelope सेटिंग्स पर आ जाते हैं। envelope ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें से आप अपने envelope के साइज़ को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी जो हमारा बाय डिफॉल्ट साइज़ है वो साइज़ 10 है। इसके अलावा अगर आप कोई और साइज़ यहाँ पर लेना चाहते हैं तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो envelope होगा उसका प्रीव्यू आपको साथ के साथ यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर डिलीवरी Address में फॉन्ट का एक ऑप्शन है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने फॉन्ट के सभी स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। यानी अगर आप envelope पे अपने फॉन्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर बोल्ड ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। साइज को इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे कर सकते हैं। हेडिंग्स को चेंज करना चाहें उसे चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट के स्टाइल को चेंज करना चाहें तो उसे भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर कोई भी सेटिंग्स यहाँ पर नहीं छेड़ रहे हैं। एडवांस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कैरेक्टर स्पेसिंग का ऑप्शन दिखाई देता है, जिसमें आप अपने envelope के अंदर स्केलिंग या तो फिर स्पेसिंग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर नहीं छेड़ेंगे, हम इसे यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। उसी तरीके से आप रिटर्न Address में भी यहाँ पर क्लिक करके फॉन्ट के स्टाइल वगैरह को चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा फ्रॉम लेफ्ट और फ्रॉम टॉप, यानी यहाँ पर क्लिक करके आप envelope के लेफ्ट साइड से या फिर टॉप साइड से स्पेसिंग को यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे भी यहाँ पर ऑटो ही रहने देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर जो हमारा बाय डिफॉल्ट साइज था साइज 10, हम यहाँ पर वही सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। और उसके बगल में आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा ई पोस्टेज प्रॉपर्टीज़ का। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक नोटिफिकेशन है जिसमें लिखा हुआ है कि you need to install electronic postage software before you can use this feature. Would you like to visit the Microsoft Office website to find out more about electronic postage add-ins. यानी इसके कहने का जो मतलब है वो ये है कि अगर आप envelope और लेबल बनाने के लिए कोई अलग से एड इन इंस्टॉल करना चाहते हैं, यहाँ पर आप अपने MS Word के अंदर microsoft की वेबसाइट से जाकर के काफ़ी सारे एडिन्स आपको वहाँ पर मिलते हैं जिसे आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। एडिन्स के बारे में मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई हुई है, मैं लिंक के आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर के चेक कर सकते हैं कि आप MS Word में भी इंसर्ट टैब से काफ़ी सारे एडिन्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। तो यानी एडिन्स का जो सीधा मतलब होता है वो होता है कि एक एक्स्ट्रा फीचर आप अपने MS Word में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इलेक्ट्रॉनिक पोस्टेज यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करके microsoft वेबसाइट पर जाना होगा और वहाँ से कोई एडिन्स इंस्टॉल करना होगा। तो बेसिकली हम यहाँ पर सिंपल envelope यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर ऐड टू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे।
जैसे हम यहाँ पर ऐड टू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक और नोटिफिकेशन रिप्रेजेंट हो जाएगी, जिसमें लिखा है कि do you want to save the new return address as the default return address. कहने का मतलब ये है कि आप अपने रिटर्न Address को डिफ़ॉल्ट सेट करना चाहते हैं कि जब भी आप कोई भी envelope क्रिएट करें वहाँ पर आपका ये जो रिटर्न Address है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेव हो जाए, बार बार आपको रिटर्न Address लिखने की ज़रूरत ना हो। तो उसके लिए हम यहाँ पर इसे डिफ़ॉल्ट रहने देंगे और यहाँ पर हम इसे येस बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर येस बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ पर envelope क्रिएट हो चुका है। अब आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। ऊपर की तरफ आप देखेंगे ऊपर हमारा रिटर्न Address है कि अगर ये हमारा envelope जहां भेजा गया है वहां नहीं पहुंच पाया तो हमारे इस Address पे ये वापस से डिलीवर कर दिया जाएगा। और उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे ये हमारा डिलीवरी Address है, यानी जिस जगह पर मुझे अपना envelope भेजना है वो Address आपको यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप MS Word में envelope ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर Labels की। इसके बाद हम यहाँ पर मेलिंग टैब के क्रिएट वाले ब्लॉक पर जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Labels का। लेबल ऑप्शन बेसिकली इसलिए यूज किया जाता है, जैसे मान लीजिए आप अपने envelope पर बार बार Address Print नहीं करना चाहते हैं और आप एक लेबल क्रिएट करना चाहते हैं, यानी आप एक Sticker बनाना चाहते हैं जिस Sticker का आप किसी सीडी पर, किसी डीवीडी पर या किसी भी बुक पर आप लेबल कर सकते हैं। या इसके अलावा जैसे मान लीजिए आप कोई envelope क्रिएट करते हैं और वहां पर आप चाहते हैं कि जो हमारा रिटर्न Address है मैं उसका एक लेबल क्रिएट करना चाहता हूं, तो बेसिकली मैं चाहता हूं कि अपने envelope पर उस Sticker को पेस्ट कर दूं ताकि बार बार मुझे envelope पर प्रिंट करना ना पड़े। तो इसमें आप काफ़ी सारे stickers क्रिएट कर सकते हैं सेम Address के। तो ये आप किस तरीके से करेंगे मैं इसे आपको बता देता हूं। तो हम यहाँ पर लेबल पर क्लिक करेंगे। लेबल पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वही डायलॉग बॉक्स हमारे सामने फिर से रिप्रेजेंट हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको envelope दिखाई देगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको Labels दिखाई देगा। अब यहाँ पर Labels में देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है यूज रिटर्न Address, यानी अगर आप इस पर टिक कर देंगे यानी यहाँ पर आपका वो Address रिप्रेजेंट हो जाएगा जो हमने बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेव किया था। तो अगर आप इसी Address का लेबल क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे ले सकते हैं, या तो फिर आप अलग से कोई दूसरा Address या फ़ोन नंबर आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जिस चीज़ का भी आप लेबल यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर उसी Address का लेबल यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं तो हम इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा full page of the same label, यानी आप जो लेबल क्रिएट करना चाहते हैं वो पूरे फुल पेज पर क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सिंगल लेबल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रो और कॉलम को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद नीचे की तरफ आपको प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका लेबल प्रिंट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर न्यू डॉक्यूमेंट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो सेम उसी तरीके से आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो यहाँ पर पेज पर सेव हो जाएगा और बाद में भी चाहे तो आप उस लेबल का प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शंस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इसकी सेटिंग्स दिखाई दे जाएगी, जिसमें आप देखेंगे आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिस पर भी आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे उसकी हाइट और विड्थ आपको यहाँ पर दिखाई देगी कि आपका जो लेबल प्रिंट होगा उसकी हाइट कितनी होगी और उसकी विड्थ कितनी यहाँ पर होगी। तो मान लीजिए हम यहाँ पर पर पेज थर्टी को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं कि इसका जो टाइप होगा Address लेबल है जिसकी हाइट आपकी 2.54 सेंटीमीटर है और विथ इसकी 6.67 सेंटीमीटर होगी और इसका जो पेपर का साइज़ होगा वो 21.59 सेंटीमीटर इंटू 27.94 सेंटीमीटर यहाँ पर होगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके Labels की पूरी आपको प्रीव्यू यहाँ पे दिखाई देगा, आपको यहाँ पर डिटेल्स दिखाई देगा कि आपका जो लेबल होगा वो किस तरीके से यहाँ पर प्रिंट किया जाएगा, उसकी हाइट कितनी होगी, उसका विड्थ कितना होगा, टॉप से उसका क्या मार्जिन होगा, वर्टिकल से उसका क्या मार्जिन होगा, डाउन से उसका क्या मार्जिन होगा, वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। यहाँ से अगर आप इसमें चेंजेस करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, पेपर साइज़ को यहाँ पे बदलना चाहें तो वो भी यहाँ पे बदल सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सेटिंग यही रहने देंगे। इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप चाहें तो अपना खुद का एक लेबल क्रिएट कर सकते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप हाइट और विड्थ सेट करके अपने हिसाब से जो भी लेबल नया क्रिएट करना चाहे उसे यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पर जो भी आपने नया लेबल क्रिएट किया है उसे अगर आप डिलीट करना चाहें तो इस ऑप्शन की मदद से आप उसे यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग है उसे वही रहने देंगे और यहाँ पर सिंपली ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। और इसके बाद आप नीचे की तरफ ऑप्शन आपको दिखाई देगा ई पोस्टेज प्रॉपर्टीज का, यानी ये वही ऑप्शन है जो मैंने अभी आपको बताया था एडिंग्स के बारे में। तो इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे न्यू डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है, हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे हम इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे पेज के ऊपर यहाँ पर Labels प्रिंट हो चुके हैं, यानी 30 लेबल यहाँ पर प्रिंट हो चुके हैं। अब आप देखेंगे हमारा लेबल यहाँ पर प्रिंट हो चुका है, लेकिन इसमें एक दिक्कत है कि हमारी जो लास्ट वाली लाइन है वो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रही है। तो उसके लिए हमें Address को एक बार एडजस्ट करना पड़ेगा। तो इसमें आप देखेंगे इसकी जो विड्थ का साइज़ है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है और हाइट का साइज़ जो है वो यहाँ पे कम है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पूरे मैटर को एक बार फिर से डिलीट कर लेते हैं। डिलीट करने के बाद हम वापस से मेलिंग टैब में जाते हैं और यहाँ पर Labels को सेलेक्ट करते हैं और वापस से यूज रिटर्न Address को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम अपने Address को यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे आप डिलीट की दबाएंगे तो ये ऊपर की तरफ आपका Address एडजस्ट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर भी हम डिलीट करके इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। यानी इस तरीके से आपको अपने Address को यहाँ पर एडजस्ट करना है, क्योंकि हमारे जो Labels में हाइट है वो वहाँ पर कम है और विड्थ की जो साइज़ है वो यहाँ पर ज़्यादा है। तो वापस हम इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर जैसे ही न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर येस करेंगे तो आप देखेंगे हमारा पूरा का पूरा Address यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। अगर आप Envelopes के अंदर अलग-अलग Address Print करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर मैनुअली Address टाइप करना होगा। तो इस तरीके से आप MS Word में envelope और Labels का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।